हेलो फ्रेंड्स, यदि आपने ऑपरेशन करवाया है और ऑपरेशन के बाद आपको काफ़ी उल्टियाँ हो रही है या आपको खाना पीना हज़म नहीं हो रहा है, आपको पेट में तकलीफ़ हो रही है, तो आपके दिमाग में ये सवाल ज़रूर आ रहा होगा कि आखिर आपको ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको ये बताने जा रही हूँ कि ऑपरेशन के बाद अगर आपको बार बार vomiting हो रही है, पेट में तकलीफ़ हो रही है, तो उनके क्या क्या पॉसिबल कारण होते हैं और आप घर पे क्या रेमेडीज़ या क्या ट्रीटमेंट आप ले सकते हैं कि जिससे कि आपको डॉक्टर तक जाने की जल्दी से ज़रूरत ना पड़े। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपका जो ऑपरेशन हुआ है तो आपका या तो दूरबीन वाला ऑपरेशन होता है या हाथ वाला ऑपरेशन होता है, जिसमें कि चीरा लगा के ऑपरेशन होता है। जो चीरा लगा के ऑपरेशन होता है उसमें जनरली खाने पीने के लिए थोड़ा सा रेस्ट्रिक्शन बताया जाता है कि यानी हल्का खाना बताया जाता है और थोड़ा थोड़ा बार बार खाना बताया जाता है कि ताकि पेट ना फूले और टांकों पर जोर ना पड़े। लेकिन यदि आपका दूरबीन वाला ऑपरेशन हुआ जिसमें छोटे छेद बना के जो ऑपरेशन होता है उसमें जनरली किसी प्रकार का परहेज़ नहीं बताया जाता है। और ऑपरेशन के बाद जो सबसे बड़ी गलती अपन लोग करते हैं कि हम पेशेंट का खाना चेंज कर देते हैं, यानी कि अपन ये मान के चलते हैं कि ऑपरेशन हो गया तो अब ऑपरेशन के बाद बिल्कुल लिमिटेड खाना देना है या केवल फ्रूट्स ही फ्रूट्स देने हैं या जूस देना है या दलिया या खिचड़ी ही देनी है, रोटी और सब्ज़ी नहीं देनी है। और कई बार हम बहुत सारा पपीता दे देते हैं मरीज़ को। तो ये ही एक जो डाइट का ऑल्ट्रेशन हम लोग कर देते हैं, that is only the biggest problem, जिसकी वजह से उसको कई बार उल्टियाँ होने लगती है। कई बार पेशेंट को इतना ज़्यादा पपीता खिला दिया जाता है और पपीता एक ऐसा फल है जिसके अंदर एक पेपे नाम का एंजाइम होता है कि जो कि गैस्ट्राइटिस भी करता है, पेट के पाचन को या डाइजेशन सिस्टम को ऑल्टर कर देता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होता है। इसके अलावा जनरली लोग पूरा फल यानी होल फ्रूट देने की जगह जूस को प्रेफर करते हैं और जूस जब ज़्यादा मात्रा में लिया जाता है तो आंतों के अंदर गैस बनाता है, पेट को फुला देता है और कई बार दस्त लग जाते हैं और कई बार अगर नहीं सूट करता तो उल्टियाँ भी होने लगती है। और कई बार केवल दलिया ही दलिया दिया जाता है तो दलिया बिल्कुल, और वो भी बिना नमक का दलिया, इसकी वजह से पेशेंट को गैस बनती है, कब्ज़ी होती है और जब गैस और कब्ज़ी बनेगी तो कुछ भूख नहीं लगेगी, जिसकी वजह से पेशेंट को कमज़ोरी आ जाती है और कई बार पेट इतना फूल जाता है कि उसको vomiting हो जाती है और कॉन्स्टिपेशन की वजह से उसको पेट के अंदर डिस्कम्फर्ट होने लगता है। तो ये बेसिकली जब हम फूड को जो ऑल्टर कर देते हैं उसी के कारण जनरली ज़्यादातर उल्टियाँ होती है। लेकिन इसके अलावा कई बार सीरियस प्रॉब्लम भी हो सकती है कि कोई दवाइयाँ जो दी जाती है ऑपरेशन के बाद, एंटीबायोटिक्स दी जाती है, उसकी वजह से भी किसी किसी पेशेंट को गैस्ट्राइटिस या एसिडिटी का प्रॉब्लम हो जाता है, जिसकी वजह से vomiting हो जाती है। या किसी का अगर ऑपरेशन कुछ ऐसा हुआ है कि बहुत ज़्यादा आते वाते चिपकी हुई थी, बहुत लंबा ऑपरेशन चला है, अंदर बहुत ज़्यादा कोई बीमारी थी जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुई है, तो हो सकता है कि फिर आपको एक बार खाना कम करके या डॉक्टर के पास एक बार जाके आपको चेकअप कराना पड़े। लेकिन इस वीडियो के थ्रू मैसेज एक ही हम देना चाहेंगे कि यदि आपका कोई भी ऑपरेशन हुआ है और उसमें आंतें इन्वॉल्व नहीं हुई है, यानी कि जो जनरली गायनी के जो ऑपरेशंस होते हैं तो उनमें जनरली आंतों को नहीं छेड़ा जाता है।
आंतों में कोई काम नहीं किया जाता है तो आंतों के लिए अपने को फूड को ऑल्टर करने की यानी कि खाना बदलने की ज़रूरत नहीं होती है। जो नॉर्मल घर में खाना बनता है वो ही सबको खिलाना होता है। चाय पानी भी दिया जाता है, नमक भी पूरा दे सकते हैं अगर बीपी का प्रॉब्लम नहीं है तो। और अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप मीठा भी खा सकते हैं। इसके अलावा सब्जियां आप सारी खा सकते हैं, रोटी खानी चाहिए, सब्ज़ी खानी चाहिए और नॉर्मल मसाले वाली खानी चाहिए, क्योंकि उबला हुआ खाना लेने के कारण पाचन शक्ति कमज़ोर हो जाती है, या ये मान सकते हैं कि जो मसाला होता है उसकी वजह से अपना जो गैस्ट्रिक जूसेस हैं और इंटेस्टिनल जूसेस हैं जो कि खाने को डाइजेस्ट करते हैं वो नहीं निकलते या स्टिमुलेट ही नहीं होता है, जिसकी वजह से खाना डाइजेस्ट नहीं हो पाता। इसीलिए दलिया खाने से या खिचड़ी खाने से गैस बनती है, कब्ज़ी होती है और पॉटी नहीं जाता है पेशेंट, पेट फूलने लगता है, उल्टियाँ होने लगती है। तो सबसे कोशिश ये कीजिए कि आप अपने मरीज़ को नॉर्मल खाना दीजिए। नॉर्मल का मीनिंग जो नॉर्मल रोटी बनती है, रोटी सब्ज़ी बनती है, दही नहीं देते हैं, दही देना चाहिए, छाछ देनी चाहिए, दो से तीन लीटर तक पानी पिलाना चाहिए और खाना खाने के बाद थोड़ी देर वॉक करना चाहिए, जिसकी वजह से खाना जितना भी अपन ने खाया है वो ठीक से डाइजेस्ट हो जाए, हज़म हो जाए। और जैसे आप खाना खा के सो गए तो उसकी वजह से खाना एक जगह इकट्ठा रह जाता है, तो उसकी वजह से कई बार आपको कॉन्स्टिपेशन की या गैस की या कब्ज़े की प्रॉब्लम या उल्टियों की शिकायत हो सकती है। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करें कि थोड़ा-थोड़ा खा लें, बार-बार खा लें, रोटी और सब्ज़ी खाएं, पूरे मसाले के साथ खाएं। जितना कि आप ऑपरेशन से पहले खाते थे उतना ही अब खाना है। पानी बराबर मात्रा में लें, दही छाछ आप बराबर लीजिए, दूध आप ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रूट्स और नट्स आप ले सकती हैं और जो दवाइयाँ डॉक्टर ने आपको दी हैं वो ले सकती हैं। अगर आपको खिचड़ी देनी है तो उसमें खूब सारी सब्जियाँ डालकर दीजिए ताकि उसको मिनरल्स और विटामिन्स भी मिल जाए, और थोड़ा मसाला डाल के दे दीजिए। दलिया अगर आपको देना है तो दलिया में सब्जियां डालकर दीजिए, खाली दलिया बिना नमक वाला दलिया बिल्कुल नहीं देना होता। हम हर मरीज़ को मना करके भेजते हैं कि दलिया और खिचड़ी नहीं खाना, नॉर्मल सब्जी और रोटी खानी है। और फल बहुत ज़्यादा नहीं खाने, बिल्कुल दिन भर में एक या दो बार आप फल ले सकते हैं। इसके अलावा आप ज़्यादा फल ना लें और जब तक कि आप फल खा सकती हैं तब तक आप फल खाइए। आप जूस की तरफ मत जाइए, क्योंकि जूस निकालने से जो फल के अंदर जो फाइबर होता है वो निकल जाता है और जो फाइबर्स होते हैं वो पेट के अंदर कॉन्स्टिपेशन को दूर करते हैं, इसलिए फाइबर डाइट लेना ज़रूरी है। तो जूस अगर हो सके तो अवॉइड कीजिए और अगर आपको लगता है कि नहीं जूस पीना ही है तो दिन भर में एक गिलास से ज़्यादा जूस ना पीजिए। बाकी और कोई अगर आपको लग रहा है कि बार बार vomiting हो रही है, सात आठ बार vomiting हो गई, आपको पानी भी नहीं पिया जा रहा है, तो डेफिनेटली कोई और प्रॉब्लम हो सकती है, तब आप डॉक्टर को जाके ज़रूर मिलिए, डॉक्टर से कंसल्ट कीजिए। हो सकता है कि ऑपरेशन के बाद और कोई प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से आपको प्रॉब्लम हो रही हो, तो तुरंत आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले सकते हैं। लेकिन डाइट को ज़्यादा मॉडिफिकेशन ना करें ताकि आपको पेट और पेट से संबंधित कोई शिकायत नहीं हो। अगर इससे रिलेटेड आपके कोई सवाल हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।